हेलो बच्चों, क्या हालचाल आप सबके, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है यार मजेदार हो गए, जबरदस्त हो गए, ताजा तरोज हो गए, कह सकते हैं ना, एकदम जबरदस्त तरीके से तैयार हो गए है ना बच्चे। क्योंकि अभी क्या है, टाइम जो एकदम तेजी से भाग रहा है और इस भागते हुए समय के कह सकते हैं ना पहिए के साथ बच्चे अपने को भी थोड़ा सा चलना जरूरी है। और इसीलिए बच्चे हम लोग कर रहे हैं एकदम रैपिड तरीके से एक क्विक रिकॉल हर एक चैप्टर का, हर एक टॉपिक का, जिससे आपके दिमाग के जो घोड़े हैं भाई वो भी दौड़ने लगे, है कि नहीं? चलिए तो बच्चे आज इस पूरी सीरीज के अंदर माइंड मैप की जब हम बात कर रहे हैं बच्चों, I will be talking about lifelines of national economy. ठीक है, आपके ज्योग्राफी का लास्ट चैप्टर है, बढ़िया चैप्टर और सबसे आसान चैप्टर है, आप कह सकते हैं मतलब ये वो चैप्टर जिसमें आप अच्छे तरीके से बच्चे स्कोर कर सकते हैं, राइट। चलिए तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं भाई हमारा आज का जबरदस्त वाला topic, that is lifelines of national economy. तो बच्चों हम किस किस चीज के बारे में बात करने वाले हैं, बहुत कम समय में बहुत जबरदस्त बातें करेंगे about roadways, railways, airways, communication और साथ ही साथ हमारा टूरिज्म। तो भैया घूमना सबको पसंद है, है कि नहीं? फटाफट से बता दो। तो बच्चे जब हम ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं, यार देखो ट्रांसपोर्ट के बारे में हम लोग छोटे क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, यानी जब मैडम हमारी क्लास थर्ड वाली पढ़ाती थी हमको, और सर भी हो सकते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैम ही पढ़ाती हैं, ठीक है, कि भैया देखो ऐसा होता है, जब आप हवा में उड़ के जाते हो तो उसको एयरवेज कहते हैं, जब आप ट्रेन में बैठ के जाते हो उसको रेलवेज कहते हैं, जब आप बस में बैठ के जाते हो तो रोडवेज कहलाता है, और जब पानी में नाव हो हैया हो करके चलाते हो तो वाटरवेज कहलाता है, है कि नहीं? तो इन चारों चीजों के बारे में बच्चे थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने की बात तो बनती है। तो अभी क्या है, हमने इसको टाइप्स तो हमें पता है यार, बहुत जमाने से हम पढ़ते चले आ रहे हैं, लेकिन इन टाइप्स के एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, इनके फीचर्स क्या है भाई, ये सारी चीजें तो अपडेट होती रहेंगी ना टाइम के साथ। चलो तो टाइम के पहिए को घुमाते हैं और थोड़ा सा रोडवेज पे आते हैं। तो बच्चे अगर रोडवेज की बात करेंगे तो भारत के पास one of the largest road networks है पूरे वर्ल्ड के अंदर, it has one of the largest world networks, right. अगर हम टोटल लेंथ की बात करें तो आप देखेंगे बच्चे की चौवन पॉइंट सात लाख किलोमीटर्स का जो रोड है बच्चे हमारे पास है। और गडकरी साहब को अगर आप जानते ही हैं, जो हमारे रोडवेज को एक नए आयाम पे ले जा रहे हैं, तो बच्चे उनका जो टारगेट है बच्चे बहुत विजनरी है। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे रोडवेज की कि एडवांटेजेस क्या है रोडवेज की, देखिए सबसे पहली बात तो ये जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है रोड बनाने की वो रेलवे लाइंस को बिछाने के कंपैरिजन में कहीं ज्यादा कम है। फिर अगर आप देखेंगे बच्चे जो आपके पहाड़ी क्षेत्र होते हैं, खासकर ऐसे इलाके होते हैं जहां पे रेलवेज को, रेलवे की पटरियों को बिछाना काफी मुश्किल है, जहां पे रेलगाड़ी को दौड़ाना काफी मुश्किल है, वहां पे आपकी रोडवेज जो है अपना कमाल दिखाती है, है कि नहीं? बहुत सिंपल सी बात है बच्चे, आप पहाड़ों पे जाते हैं, आप हिमाचल घूमने जाएंगे तो वहां पे कैसे जाओगे यार? सिंपल सी बात है, आपको रोडवेज मिलेगा, वहां कैब से जाओगे, कार से जाओगे, या फिर आप कह सकते हो नॉर्मल बस से भी जा सकते हो, बट कुल मिलाकर के पहाड़ की उन छोटी छोटी सड़कों पे जो चलता है वो कौन है? वो है आपका रोडवेज, है ना। चलिए अगर हम बात करें कि जो हायर ग्रेडियंट्स होते हैं, यानी मान के चलिए बहुत सारे ऐसे स्लोपिंग एरियाज आते हैं, पहाड़ी इलाके आ जाते हैं, तो वहां पे रोड बनाना कंपैरेटिवली इजियर है, ठीक है। खासकर हिमालयन रीजन्स में, माउंटेनियस रीजन्स में जो आपके रोडवेज हैं, एक बहुत बड़ा बूस्ट है कनेक्टिविटी को लेकर के, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के।
फिर अगर हम बात करें बच्चे, रोड ट्रांसपोर्ट काफी इकोनॉमिकल है, ठीक है। कई बार ऐसा भी होता है अगर आप आपको कहीं दूर जाना है, ठीक है, तो अगर आप बस लेते हो तो बस का किराया काफी सस्ता होता है कंपेयर टू ट्रेन या फिर या फिर एयरवेज। एयरवेज हो गया बिल्कुल एलीट माध्यम ऑफ ट्रांसपोर्ट, राइट। तो बच्चे एयरवेज उनके लिए है जो मतलब बहुत ज्यादा मतलब मस्त एकदम लग्जरी के साथ उड़ना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं, और लेकिन रेलवेज और रोडवेज उन लोगों के लिए जो थोड़ा इकोनॉमिकल वे में ट्रैवल करना चाहते हैं। तो आप ये भी देखिए बच्चे कि जो हमारे रोडवेज होते हैं ना, वो door to door service provide करते हैं। यानी कहने का मतलब है कि आपको अपने घर के बाहर से एक ऑटो रिक्शा मिल सकता है, वो भी एक पार्ट ऑफ रोडवेज है। घर के बाहर से आपके एक लोकल पब्लिक बस आती होगी, वो भी एक पार्ट ऑफ रोडवेज है। लेकिन इसके अलावा अगर आप रेलवेज के लिए जाएं तो रेलवेज में आपको पर्टिकुलर स्टेशन जाना पड़ेगा जो हो सकता है आपके घर से काफी दूर हो। तो आप ये भी कह सकते हैं कि बच्चे रोडवेज एक बहुत अच्छा कनेक्टर है, यानी रोडवेज का यूज करके आप बाकी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट से भी कनेक्ट कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल मुझे रेलवे स्टेशन जाना है तो रेलवे स्टेशन जाने के लिए मैं ऑटो ले सकता हूं, टैक्सी ले सकता हूं, ठीक है, या फिर बस पकड़ सकता हूं। तो ये क्या कर रहे हैं बच्चे, जहां पे रोड ट्रांसपोर्ट क्या कर रहा है, एक और मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्ट से आपको यहां पे आके कनेक्ट कर रहा है, राइट। तो अगर रेलवेज पकड़ना है या एयरपोर्ट तक जाना है तो उसके लिए भी किसकी जरूरत पड़ रही है हमको, रोडवेज की। तो आप ये कह सकते हैं रोड ट्रांसपोर्ट बच्चे एक लिंक प्रोवाइड करता है सीपोर्ट्स के बीच में, एयरपोर्ट्स के बीच में और साथ ही साथ आपके रेलवे स्टेशन के बीच में। या ये कहें सिंपल सरल भाषा में कि it helps to connect one means of transport with another means of transport, right. फिर अगर हम लोग बात करें बच्चों कि हमारे कुछ बेसिक प्रोजेक्ट्स हैं या फिर आप कहिए कि कितने तरीके की हमारी रोड्स हैं, तो बच्चे इन बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में बात आती है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल की, ठीक है। अब ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल बच्चे, ये क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स वाला जो क्वेश्चन है ना, ये आपसे तीन और पांच नंबर में क्वेश्चन पूछने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है, ठीक है। क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स का जो क्वेश्चन है थ्री और फाइव मार्कर्स में आने का प्रोबेबिलिटी इसमें बहुत ज्यादा हो जाता है, ठीक है। खासकर ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि what is golden quadrilateral project, right. तो देखिए गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट कुछ नहीं है, बस हमने क्या किया है कि सिंपल सी बात है, चार बड़े बड़े मेट्रोपॉलिटन्स, ठीक है, दिल्ली हो गया, कोलकाता हो गया, चेन्नई हो गया, मुंबई हो गया, ठीक है, डी के सी एम, ठीक है, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, ठीक। तो यहां पे इसको बच्चे हमने कनेक्ट किया हुआ है एक्सप्रेस हाईवेज के थ्रू, राइट, ताकि इनके बीच का, इन जो शहरों के बीच की कनेक्टिविटी है वो इंप्रूव हो और साथ ही साथ जो बच्चे जो टाइम है, जो ट्रैवल डिस्टेंस है, वो भी कहीं ना कहीं रिड्यूस हो। तो ये प्रोजेक्ट मेंटेन कर रहा है आपका National Highways Authority of India, that is N H A I, right. So it's a network of highways that connects India's four metropolitans, ठीक है, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई। तो इसको मेंटेन कौन कर रहा है, इसको मेंटेन कर रहा है आपका N H A I, that is National Highways Authority India. फिर आते हैं बच्चे हमारे पास एन एच, जिसको आप national हाईवे भी कहते हैं, ठीक है। तो आपके national हाईवेज होते हैं बच्चे काफी सारे, आप कह सकते हो बच्चे रोड्स का एक नेटवर्क है, ठीक है, जिसको मेंटेन करता है और बनाता है आपका सी पी डब्ल्यू डी। इसमें कई बार बच्चों एन एच ए आई का भी हेल्प रहता है, ऐसा नहीं कि एन एच ए आई बिल्कुल भी इसमें भूल जाता है, इसमें कोई कंट्रीब्यूशन नहीं करता। सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट बच्चे इसको मेंटेन करता है, इसको ले डाउन करता है, रोड्स बनाता है।
लेकिन जो आपके एन एच ए आई है बच्चे वो भी इसमें इक्वली बच्चे कंट्रीब्यूटर है, इक्वली गाइडेंस प्रोवाइड करता है। फिर अगर हम बात करते हैं जो आपका शेर शाह सूरी मार्ग है, ठीक है, जिसको आप एन एच वन भी कहते हैं बिटवीन दिल्ली एंड अमृतसर, तो ये बड़ा फेमस है, इसको आप ग्रैंड ट्रंक रोड भी कहते हैं, जी टी रोड्स भी कहते हैं, ठीक है। तो एन एच वन दिल्ली से अमृतसर के जो बीच का एरिया है उसको अपन कहते हैं एन एच वन, या फिर ऑल्सो कॉल्ड है शेर शाह सूरी मार्ग। तो इसको वन नंबर में आपसे पूछ सकता है यार, बहुत बार रिपीट किया गया है, पी वाई क्यू क्वेश्चन है, ध्यान से नोट करिएगा। फिर अगर हम बात करें स्टेट हाईवेज की, राइट, तो स्टेट हाईवेज क्या करते हैं बच्चे, एक स्टेट कैपिटल को स्टेट के जो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स हैं उनसे जो रोड्स जोड़ती हैं उनको हम कहते हैं स्टेट हाईवेज। क्या होती है बच्चे कि जो आपका स्टेट का कैपिटल है, ठीक है, उससे जो अलग अलग स्टेट के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिले हैं, उनके जो हेडक्वार्टर्स हैं वहां को कनेक्ट करने वाली जितनी भी सड़कें होती हैं आती हैं आपकी स्टेट हाईवेज में। कई बार ऐसा भी होता है जब आप national हाईवे पे चल रहे हो तो बीच में national हाईवेज कुछ टाइम के लिए खत्म हो जाते हैं और फिर दूसरे national हाईवे में जुड़ने के लिए जो रोड्स आपको कनेक्ट करवाती हैं वो कहलाती हैं स्टेट हाईवेज, राइट। मान के चलिए मैं एक, एक सिटी से जा रहा था, एक एन एच पकड़ के, एक national हाईवे पकड़ करके, और मुझे एक सी सिटी में जाना है, राइट। अब ए से सी जाने के लिए मुझे दो हाईवेज पकड़ने पड़ेंगे, तो इन दो हाईवेज को जो कनेक्ट कर रही है ना बीच की रोड, वो कई बार आपकी स्टेट हाईवेज होती है, यानी कि एस एच होते हैं, राइट। इनको मेंटेन करने का काम होता है आपका पी डब्ल्यू डी यानी पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट का, ठीक है। तो इसका कंस्ट्रक्शन, इसका मेंटेनेंस कौन करता है बच्चों, आपका P W D that is public works department, ठीक है। चलिए फिर अगर आगे हम बात करें, हमारे पास डिस्ट्रिक्ट रोड्स आती हैं। ये क्या करती है बच्चे, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स को डिस्ट्रिक्ट के अलग अलग जगहों से कनेक्ट करती है, ठीक है। इसका मेंटेनेंस रख रखाव करता है आपका जिला परिषद, ठीक है। तो ऐसी रोड्स को हम कहते हैं डिस्ट्रिक्ट रोड्स, यानी जो जिले की डिस्ट्रिक्ट की एक पर्टिकुलर हेडक्वार्टर से, ठीक है, जो आपका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है उसे डिस्ट्रिक्ट्स के जो बाकी एरियाज हैं उनको कनेक्ट करता है, वो कहलाता है आपका डिस्ट्रिक्ट रोड्स, राइट। फिर बच्चों अगर मैं बात करूं अदर रोड्स, और कौन से रोड्स होते हैं, फिर आपके पास रूरल रोड्स होते हैं जो जनरली बच्चे गांव वगैरह में होते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, गांव विलेजेस को जो आसपास के छोटे मोटे कस्बे हैं, छोटे मोटे शहर हैं, उनसे कनेक्ट करते हैं। फिर इसके अलावा अगर मैं बात करूं बच्चों कि ये वाली जो रोड्स है इनको प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत बहुत ज्यादा बूस्ट मिला था, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम की ये पुरानी योजना है, काफी पुरानी योजना है बच्चों, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। तो इसके अंदर कहीं ना कहीं फंड्स प्रोवाइड किए गए थे जिससे इस तरीके की रूरल रोड्स, गांव की सड़कों को बनाया जाए। देखिए गांव की सड़क क्यों इंपॉर्टेंट है, उसका रीजन है कि भैया इंफ्रास्ट्रक्चर में बूस्ट मिलेगा, किसान को बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगी मार्केट्स तक, टाउन्स तक, तो अपने सामान को बेटर तरीके से वो बच्चे बेच पाएगा, राइट। तो अल्टीमेटली आप देख सकते हो कि विलेज economy को बढ़ावा देने के लिए इस प्रकार की रूरल सड़कें, रूरल रोड्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आता है हमारा ब्रो। ब्रो मतलब हमारा B R O, border roads organisation. Border roads organisation बच्चे श्योर शॉर्ट क्वेश्चन आता है आपका, पी वाई क्यू क्वेश्चन है, ठीक है। इसका स्टैब्लिशमेंट किया गया था नाइनटीन सिक्सटी के अंदर, उन्नीस सौ साठ में बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया। इसका ऑब्जेक्टिव बहुत सिंपल था कि भारत के जितने भी सीमावर्ती इलाके हैं, यानी कि आपके बॉर्डर रोड्स हैं, यानी कि आप कह सकते हैं जितने भारत के स्ट्रेटेजिक एरियाज हैं, वहां पे रोड्स बनाने का काम कौन करेगा, आपका बी आर ओ करेगा। अगर कभी अटल टनल आपने विजिट किया हो, ठीक है, मनाली से जब आप लेह की तरफ आगे बढ़ते हैं तो जो मनाली लेह हाईवे बनाया गया है, one of the highest roads built in the world, वो भाई बी आर ओ ने बनाई है। और जो अटल टनल जो है बच्चे, आप कभी अटल टनल के बाहर जाइएगा और देखिएगा वहां पे बच्चे क्लियरली बच्चा बोर्ड लगा हुआ है वहां पे बी आर ओ, राइट।
तो बी आर ओ भारत के जितने भी स्ट्रेटेजिकल एरियाज है वहां पे क्या करता है बच्चों, रोड डेवलपमेंट करता है, राइट। चलो आगे अगर मैं बात करूं बच्चों कि रोड्स को हम कई बार मटेरियल के बेसिस पे भी क्लासिफाई करते हैं in the form of metal roads और अनमेटल रोड्स। देखिए जो आपकी मेटल रोड्स होती हैं बच्चे, ऑल वेदर रोड्स होती हैं, इनको आप सीमेंट डाल के, कंक्रीट डाल के, इवन बिट्यूमन वगैरह डाल करके भी बनाते हो, राइट। तो यानी कि अच्छा खासा तार वार बिट्यूमन डाल के इन रोड्स को कंस्ट्रक्ट किया जाता है। ऑल वेदर रोड्स होती है, यानी किसी भी मौसम में ये खराब नहीं होंगी, ठीक है। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि भाई कभी कभी क्या होता है कि जो आपकी सो कॉल्ड फ्रेंड्स होती हैं वो कभी कभी आपसे नाराज हो जाती है ना, और नाराज होकर रूठ के चली जाती है, उसके बाद तो मनाने के लिए पीछे घूमते रहते हो। तो भाई ये रोड्स वैसी बिल्कुल भी नहीं है, ये रोड्स आपसे बिल्कुल भी मतलब ऐसा नाराज वाराज नहीं होने वाली, ऑल वेदर रोड्स हैं, सारी वेदर में एकदम सेम जैसी बने रहने वाली हैं, ठीक है। चलिए अगर अनमेटल रोड्स की बात करें तो बच्चे अनमेटल रोड्स जनरली आपकी कच्ची सड़कें होते हैं कंपैरेटिवली, जो टेम्परेली बिल्ट होती है, और खासकर जब बारिश का मौसम होता है, बरसात के मौसम में जब पानी टिप टिप बरसता है, तब इन रोड्स का क्या होता है बच्चे, सिंपल सी बात है, हाल बेहाल हो जाता है, यानी इनको बारिश बिल्कुल भी पसंद नहीं है, राइट। सो रेनी सीजन के अंदर खासकर ऐसी रोड्स यूजेबल नहीं रह जाती। फिर अगर मैं आपसे बात करूं बच्चों रेलवेज की, तो ये आता है मेरा पर्सनल फेवरेट। अच्छा एक चीज और है, डेंसिटी ऑफ रोड्स आपसे पूछे, ठीक है, तो आपको कैसे डिफाइन करना है डेंसिटी ऑफ रोड। एक और बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एक नंबर पूछता है कितना आपका रोड बना है पर हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर्स, ठीक है, जो लेंथ ऑफ the road है पर हंड्रेड स्क्वायर किलोमीटर्स बच्चे, वो डिफाइन करता है आपका डेंसिटी ऑफ the roads. आप देखेंगे भारत के अंदर केरला एक ऐसा स्टेट है जिसका डेंसिटी सबसे हाईएस्ट है रोड्स के मामले में, अभी तक जो लेटेस्ट अपडेटेड डेटा है, ठीक है। तो जहां पे डेंसिटी ऑफ रोड्स हाई है उसका मतलब क्या है कि वहां पे बच्चे इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट काफी बढ़िया है, यहाँ पे अच्छा खासा रोड नेटवर्क अवेलेबल है। लेकिन अगर आप माउंटेनियस रीजन्स में जाएंगे, हिली एरियाज में जाएंगे, वहां पे सड़कें बनाना काफी डिफिकल्ट है, तो वहां पे जनरली आपको जो रोड डेंसिटी है वो काफी कम मिलने वाला है, राइट। चलिए आगे बात करता हूं बच्चा मेरा फेवरेट that is railways का। रेलवेज यानी छुक छुक चली गाड़ी और गाड़ी ले गई हमार साड़ी, ठीक है। कहने का मतलब बहुत सिंपल है भाई कि भाई गाड़ी अगर बाहर कपड़े फैलाओगे और आपके बगल से रेल जाएगी तो कपड़े तो उड़ा के ले ही जाएगी ना, इतने स्पीड में निकलती। कभी देखा है रेलवे क्रॉसिंग में आप खड़े हो और खड़े खड़े आप उसके पास से अगर तेजी से स्पीड से ट्रेन निकल रही हो, भाई दो मिनट के लिए तो ऐसा लगता है कि आत्मा ही शरीर से बाहर आ गई, ठीक। तो अगर रेलवेज की बात करें बच्चे तो रेलवेज एक मेजर मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है। पहली बात तो जो हैवी हैवी सामान होता है उसको लंबे डिस्टेंस तक कैरी करने का एकदम चीप माध्यम आपका रेल ट्रांसपोर्ट है, ठीक है। हालांकि हमारा रेल ट्रांसपोर्ट कुछ प्रॉब्लम से सफर करता है। ये सवाल अच्छा है बच्चा, आपसे तीन नंबर में पूछ सकता है कि what are the disadvantages और what are the problems faced by the railway transport और रेलवेज, ठीक है। पहली बात तो ये बच्चे जो कंस्ट्रक्शन है ब्रिजेस का, होता क्या है कि हमारे रेल जो है बच्चे बहुत सारी नदियों को क्रॉस करती है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे एरियाज होते हैं, छोटे छोटी नहर्स होती है, कनाल्स होते हैं, तो उनके ऊपर आपको ब्रिज बनाना पड़ता है भाई रेल को क्रॉस कराने के लिए। ऐसा तो पॉसिबल है नहीं कि पानी के अंदर से रेल चल देगी, है ना, ऐसा नहीं हो सकता ना, तो आपको ब्रिजेस बनाने पड़ेंगे। तो कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रिजेस है अपने आप में काफी कॉस्टली है, राइट। फिर अगर हम बात करें हिली एरियाज के अंदर, खासकर पेनिनसुलर रेलवे जो पेनिनसुलर रीजन है बच्चों, वहां पे रेलवे ट्रैक्स को टनल्स के थ्रू डाला गया है, छोटे जो कम कम एलिवेशन के हिल्स हैं वहां पे काट करके रेलवे ट्रैक्स बनाए गए हैं। अगर स्पेशली आप बात करें कोंकण रेलवेज के, ठीक है, कभी महाराष्ट्र से गोवा के बीच में ट्रैवल करिएगा, आपको दूध सागर फॉल भी दिखेगा, आपको बहुत सारे खूबसूरत नजारे दिखेंगे। तो बच्चे बड़ा कोर घाट सेक्शन है, ठीक है, उसको मेंटेन करता है आपका कोंकण रेलवे। तो कभी कोंकण रेलवे से ट्रैवल करिएगा, आपको पता चलेगा बच्चे कि पहाड़ों के बीच से किस तरीके से वहां पे रेलवे बनाई गई है। शिमला के अंदर टॉय ट्रेन चलती है बच्चे, एकदम स्मॉल नैरो गेज की ट्रेन है, ठीक है, वो भी बहुत सारे टनल से पास करती है। अच्छा, हालांकि बच्चे काफी पुराने जमाने का सिस्टम है, लेकिन आप देखोगे किस तरीके से पहाड़ों के बीच से वैलीज के अंदर से जो है ट्रैक्स डाले गए, तो जो अपने आप में काफी कॉस्टली, काफी डिफिकल्ट टास्क है, राइट। फिर अगर मैं बात करूं आपसे हिमालयन माउंटेनियस रीजन्स की, तो ये बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं है आपके कंस्ट्रक्शन ऑफ रेलवेज के लिए, right, because of higher elevation, ठीक है। एक तो एलिवेशन बहुत ज्यादा है, दूसरी चीज बच्चे पॉपुलेशन बहुत कम है, तो अगर रेलवे इतना पैसा खर्च करके वहां पे रेलवे लाइन बना भी देता है तो बच्चे ट्रैवल करने वाले लोग बहुत कम होंगे। एज अ रिजल्ट आप देख सकते हो कि भाई रेलवे को उसमें कोई भी फायदा नहीं होने वाला, तो ऐसे एरियाज में रेलवेज नहीं कंस्ट्रक्ट किए जाते, राइट। फिर अगर हम बात करें खासकर डेजर्ट एरियाज में भी कहीं ना कहीं बच्चे रेलवेज को बनाना अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क है, राइट। तो कुछ डिसएडवांटेजेस तो नहीं कह सकते, बट कुछ प्रॉब्लम्स है जो आपकी रेलवे फेस कर सकती है, ठीक है, जो आपकी रेलवे फेस करती है। कई बार लोग बिना टिकट ट्रैवल करते हैं, वो भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि लोग टिकट्स नहीं लेते, इसके चलते रेलवेज को बहुत भारी नुकसान होता है, राइट। चलिए, तो अगर हम बात करें बच्चे भारत के रेलवेज की रेल नेटवर्क्स की, तो आप देखोगे कि तीन तरीके के गेजेस अपने को देखने को मिलते हैं। अब आपके दिमाग में ये चला होगा सर गेजेस क्या होता है। बच्चे गेजेस कुछ नहीं है, आपने रेलवे ट्रैक्स देखे तो रेलवे ट्रैक्स ना दो तीन तरीके के होते हैं, उनके बीच का एक सर्टेन डिस्टेंस होता है। देखिए आजकल मैक्सिमम जो रेलवे ट्रैक्स हैं आपके ब्रॉड गेज है, यानी काफी चौड़े बड़े ट्रैक्स आपको दिखते हैं, तो जिनके बीच का जो गैप है बच्चे करीब one point six seven six metres का है। फिर आपके मीटर गेजेस है जो काफी पुराने जमाने में चला करते थे, ठीक है, उनके बीच का जो गैप होता है बच्चे वन मीटर्स का आसपास का होता है। जो रेलवे ट्रैक्स होते हैं, जो आपके ट्रैक्स बने होते हैं, जो पटरियां जिसको कहते हैं, उनके बीच का जो सेंटर गैप रहता है वन मीटर्स के आसपास रहता है। और फिर अगर आप टॉय ट्रेन की बात करें, जो टॉय ट्रेन या फिर आप कभी जू के अंदर गए होगे तो उसके अंदर छोटी वाली ट्रेन चलती है, राइट। तो अगर इन सब चीजों की बात करें बच्चों, तो आपको वहां पे जो गेज मिलता है वो काफी नैरो होता है, यानी वन मीटर से कम का भी डिस्टेंस होता है उन दोनों के बीच में, राइट। तो आप देखोगे छोटे छोटे क्यूट क्यूट रेलवे ट्रैक्स पड़े होते हैं, राइट बच्चों। तो ऐसे गेजेस को हम कहते हैं नैरो गेज। तो तीन तरीके के गेजेस हैं अपने पास। अगर हम बात करें ब्रॉड गेज नेटवर्क की, तो sixty three thousand nine hundred fifty kilometres का ब्रॉड गेज नेटवर्क है, metre gauges twenty four hundred two kilometres का and narrow gauges one hundred sixteen sixteen hundred zero four kilometres, right. तो ये अलग अलग नेटवर्क्स रूट लेंथ दिए हुए बच्चे की हमारा ब्रॉड गेज पे कितना किलोमीटर का ब्रॉड गेज नेटवर्क है, कितने किलोमीटर का मीटर गेज है। तो दो हज़ार उन्नीस बीस के हिसाब से रेलवेज के सोर्स के हिसाब से हमने बच्चे कैलकुलेट किया हुआ है, राइट। तो अभी भारत में मेजॉरिटी जितनी ट्रेन है आपकी ब्रॉड गेज पे चलती है, मीटर गेज या नैरो गेजेस उस कंडीशन में चलते हैं बच्चे जो या तो बहुत हिली एरिया होगा या तो फिर बच्चा इतना डिफिकल्ट एरिया होगा कि वहां पे ब्रॉड गेज बनाना पॉसिबल नहीं है। तो ऐसे एरियाज में बच्चा आपको मीटर और नैरो गेज की ट्रेन देखने को मिल जाती है, राइट बच्चों। चलिए अब थोड़ा सा आगे बात करें बच्चे अगर हम पाइपलाइंस की, तो पाइपलाइंस अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेटवर्क है, ठीक है।
क्यों है इसकी बात समझते हैं। देखिए पाइपलाइंस जो है उससे क्या होता है बच्चे, आप अंडरग्राउंड बनाई जाती हैं, आप कई सारी चीजों को ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपका गैस हो गया, आपका वाटर हो गया। इसके अलावा कई बार सेमी सॉलिड फॉर्म में जो आयरन ओर होता है, स्लरी बना करके भी पाइपलाइंस के थ्रू इसको ट्रांसफर किया जाता है, राइट बच्चों, ठीक है। So these are used to transport water, crude oil, petroleum products, natural gas हो गया, फर्टिलाइजर फैक्ट्रीज और बिग थर्मल प्लांट प्लांट से ये जितने भी प्रोडक्ट्स हैं इसको अलग अलग एरियाज में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, ट्रांसपोर्ट करने के लिए आप पाइपलाइंस का यूज करते हैं, राइट। इनफैक्ट सॉलिड्स को भी हम ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं when converted into slurry. यही मैं आपको बता रहा हूं कि आयरन ओर वगैरह को हम क्या करते हैं, कई बार semi solid semi liquid form में कन्वर्ट करते हैं, इसको आप स्लरी कहते हैं और स्लरी को आप पाइपलाइंस के थ्रू ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। फिर अगर हम बात करें पाइपलाइन नेटवर्क की बच्चे, तो पाइपलाइन नेटवर्क्स में again this is important three marker, ठीक है, पाइपलाइन नेटवर्क के ऊपर। तो अगर आप देखोगे बच्चे, ऑयल फील्ड जो हमारी आसाम में, आसाम से लेकर कानपुर तक पाइपलाइन बनाई गई है और ये पाइपलाइन कहां कहां से पास होती है, गुवाहाटी, बरौनी, इलाहाबाद होकर के, Allahabad is now Prayagraj, right. तो इसकी ब्रांचेज है बच्चे, बरौनी से इसको बाइफर्केट किया गया हल्दिया में, ठीक है, फिर हल्दिया से ये राजबंद, राजबंद से मौरीग्राम और गुवाहाटी टू सिलीगुड़ी। तो इतने बाइफर्केशन है बच्चे, यानी एक पाइपलाइन है वो सेवरल ब्रांचेस में डिवाइड हो रही है, अलग अलग एरियाज को जो नेसेसरी प्रोडक्ट्स हैं बच्चे वो सप्लाई कर रही है। फिर दूसरी पाइपलाइन की अगर हम बात करते हैं तो बच्चे बनी आपकी सलाया जो कि गुजरात में पड़ता है, तो जालंधर इन पंजाब, ठीक है, ये एक पाइपलाइन है गुजरात से पंजाब तक जो कि लाई गई है। अब ये कई सारे एरियाज में बाइफर्केट होती है, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल वीरंगम से पास करती है, मथुरा से पास करती है, दिल्ली से पास करती है और सोनीपत से पास करती है, ठीक है। इसके बहुत सारे ब्रांचेस हैं बच्चे जो आपके कोयाली, कोयाली पड़ता है गुजरात में, ठीक है, चाकसू पड़ता है आपका राजस्थान के आसपास, ठीक है, तो इनको भी बच्चे कहीं ना कहीं कनेक्ट करती है। तो आप ये देख रहे हो बच्चे, एक जो पाइपलाइन बनाई गई है एक तरीके से, इस तरीके से अगर हमने दो जंक्शन हैं ए और बी, राइट, तो इनके बीच की पाइपलाइन है, बट इस पाइपलाइन को ना बहुत सारे पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है, जिससे इसके ब्रांचेस जो है ना काफी सारे एरियाज को कवर कर पाए। तो ये बच्चे इस तरीके से हमारा पाइपलाइन नेटवर्क वर्क करता है। देखिए पहली पाइपलाइन थी आपकी सत्रह सौ किलोमीटर लॉन्ग की एच वी जे पाइपलाइन, ये काफी इंपॉर्टेंट वन है एच वी जे, ठीक है। एच वी जे कवर करता है आपको हजीरा, विजयपुर, जगदीशपुर को, ठीक है। क्रॉस कंट्री गैस पाइपलाइन है, ये क्या करती है, जो मुंबई हाई है आपका, जो बसीन का एरिया है, जो भारत की सबसे इंपॉर्टेंट गैस फील्ड्स मानी जाती है, जहां से पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, गैसियस प्रोडक्ट्स आपके वो सबसे ज्यादा एक्सट्रैक्ट होते हैं बच्चों, तो वहां से ये जितने भी प्रोडक्ट्स है उसको ट्रांसफर करती है, ठीक है, पावर प्लांट्स में, इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस में, भारत के वेस्टर्न और नॉर्दर्न पार्ट में, राइट। तो हमने क्या किया हुआ है कि भाई इस एच वी जी पाइपलाइन का यूटिलाइजेशन करके जो मुंबई हाई और बसीन गैस फील्ड्स है वहां से जितने भी रॉ मटेरियल्स है उनको इंडस्ट्रियल एरियाज तक पहुंचाने का काम कर रही है बच्चे आपकी एच वी जे पाइपलाइन, राइट। फिर अगर हम बात करें भारत का गैस लाइन इंफ्रास्ट्रक्चर अभी काफी एक्सपैंड हो चुका है, यानी सत्रह सौ किलोमीटर से अभी हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है बच्चे अठारह हजार पांच सौ किलोमीटर तक एक्सपैंड हो चुका है, ठीक है। और हमारा जो टारगेट है वो उसको चौंतीस हजार किलोमीटर तक लेके जाने का है, ठीक है, यानी थर्टी फोर थाउजेंड किलोमीटर हमारा टारगेट है। तो ये जो टारगेट है बच्चे बना देगा आपका एक पूरा गैस का नेटवर्क या पाइपलाइंस का नेटवर्क, जिससे जो रॉ मटेरियल्स है उनके प्रोडक्शन साइट से इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस यानी इंडस्ट्रीज के अंदर फैक्ट्रियों तक ले जाने में काफी ज्यादा आसानी होगी, राइट। फिर अगर हम बात करें बच्चे थोड़ा सा आगे, let's talk about the waterways. अगर आप वाटरवेज की बात करते हैं, देखिए पानी का जो ट्रांसपोर्ट है सबसे ज्यादा चीपेस्ट ट्रांसपोर्ट है, सबसे सस्ता ट्रांसपोर्ट है, right. So that is the cheapest means of transport. अब अगर हम बात करें जो आपके हैवी या बल्कि गुड्स है, काफी भारी सामान है, उनको ले जाने के लिए जो आपका वाटर ट्रांसपोर्ट है काफी हेल्पफुल है, ठीक है, फ्यूल एफिशिएंट है, साथ साथ एनवायरमेंट फ्रेंडली है। अगर भारत की बात करें तो भारत में इनलैंड वाटरवेज की लेंथ जो है बच्चे करीब चौदह हजार पांच सौ किलोमीटर है। आउट ऑफ these इसमें से सिर्फ five hundred six fifty six hundred eighty five kilometre ही मैकेनाइज्ड वेसल्स, यानी जो आपकी मैकेनिकल वेसल्स होती है, मोटर बोट्स वगैरह होती है, उसके द्वारा नेविगेबल है। अब इस लाइन को समझते हैं थोड़ा सा, ठीक है। देखिए जब आप वाटरवेज की बात करते हैं ना, वाटरवेज में जो है ना दो तरीके के वाटरवेज होते हैं, ठीक है, मैं आपको समझाता हूं। देखिए समझिए यहाँ पे बढ़िया सिंपल तरीके से। देखिए इसको कहते हैं हम इनलैंड वाटरवेज और यहाँ पे आ जाता है आपका ओशनिक वाटरवेज, ठीक है। ओशन का मतलब क्या होता है बच्चे? समुद्र वगैरह से रिलेटेड, ठीक है, समुद्र हो गया, सी हो गया, ओशन हो गया, महासागर हो गया। लेकिन जब आप इनलैंड की बात करते हैं तो इनलैंड में हम दो तरीकों के जनरली यहाँ पे बच्चों बात करते हैं, दो तीन तरह की। पहले बात तो कनाल्स हो गए आपके, नहरें जिसको आप कहते हो, ठीक है। दूसरी बात आपके रिवर्स हो गए, उसके बाद अगर हम बात करें आपके लेक्स हो गए, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पे भी आपका वाटर ट्रांसपोर्ट बहुत ज्यादा वर्क करता है। लेकिन दिक्कत पता है क्या आपको, जब आप बात करते हैं नेविगेबल है कि नहीं, नेविगेबल का मतलब है कि क्या इसमें बोट चल सकती है कि नहीं। अगर कभी ऋषिकेश गए हो, ऋषिकेश क्यों फेमस है भाई? ऋषिकेश माना जाता है अपने वाटर राफ्टिंग के लिए, ठीक है, व्हाइट वाटर राफ्टिंग के लिए ऋषिकेश माना जाता है। राफ्टिंग कभी अगर आपने की हो या कभी राफ्टिंग देखा हो, कभी आपने देखा है जो राफ्ट होता है, जो बोट जैसा दिखता है, वो कुछ जगह ऐसी आती है जो उछल जाता है ऊपर की तरफ, राइट। वहां पे इतनी तेज लहरें होती हैं कि भाई आपका राफ्ट जो है ऊपर की तरफ उछल जाता है। तो बच्चे वो जो तेज लहरों वाला जो आपको एक्सपीरियंस मिलता है ना, जब आपका राफ्ट उछलता है ऊपर की तरफ, कई बार राफ्ट पलट जाता है, वो कहलाते हैं रैपिड्स, ठीक है। तो जिस नदी में रैपिड्स बहुत ज्यादा है, जो नदी वायलेंट बहुत ज्यादा है, वहां पे ऐसा कोई भी नेविगेशन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो नदियां हमारे पास बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर आप देखोगे पहाड़ी इलाकों में जनरली क्या होता है कि ऐसे नदियों में बोट्स वगैरह चलाना काफी डिफिकल्ट हो जाता है। क्यों डिफिकल्ट हो जाता है? क्योंकि यहाँ पे जो रैपिड्स हैं बहुत ज्यादा होते हैं, राइट। और ऐसे रैपिड्स में बच्चे आप बोट चला नहीं पाओगे। पता चला तुम सामान लेके जा रहे हो, रैपिड आया, अब तुम्हारी बोट उछली, सारा सामान पानी के अंदर, तुम भी साथ में पानी के अंदर, ठीक है। तो एक टाइम बोट लेके जा रहे थे, वंस अपॉन अ टाइम होके चले आए वहां से, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है बच्चे की, कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो हमारे कुछ ही सेगमेंट ऐसा है, टोटल इनलैंड वाटरवेज का अगर आप लेंथ देखोगे तो चौदह हज़ार पांच सौ किलोमीटर का लेंथ है जहां पे नाव वगैरह चल सकती है। लेकिन इसमें से सिर्फ छप्पन सौ पचासी किलोमीटर ही ऐसा लेंथ है जहां पे आप मैकेनाइज्ड वेसल्स को लेके जा सकते हो, राइट। तो बच्चे जनरली आपको थोड़ी शांत रिवर चाहिए होती है, थोड़ा स्टेबल वाटर चाहिए होता है जहां पे आप इन सारी बोट्स वगैरह को चला सके, राइट। चलो आगे बात करें बच्चे। नाउ अब हमने क्या किया है, national वाटरवेज बना रखे हैं। ये क्वेश्चन भी अच्छा है बच्चे, तीन नंबर में आपसे पूछ सकता है। देखिए national waterway number one है गंगा रिवर पे बिटवीन इलाहाबाद एंड हल्दिया, ठीक है। हल्दिया पड़ता है आपका बंगाल वाली साइड पे, सोलह सौ बीस किलोमीटर का लेंथ है। तो इलाहाबाद is now Prayagraj, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, चलिए। तो this is now Prayagraj, तो आप कभी लिखिएगा तो आप प्रयागराज लिख के आइएगा, ठीक है। तो it's between Prayagraj and Haldia. National waterway number two है आपका ब्रह्मपुत्र नदी पे, सदिया और धुबरी के बीच में आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर का इसका लेंथ है। और national waterway number three है आपका वेस्ट कोस्ट कनाल, जो कि पड़ता है आपका केरला में, ठीक है। इसमें कवर कर रहे हैं हम कोट्टापुरमा, कोलम, उद्योग मंडल और चंपाकर कनाल्स। टोटल लेंथ है इसका दो सौ पांच किलोमीटर, राइट। तो ये इतने सारे कैनाल्स आ जाते हैं आपके वेस्ट कोस्ट कैनाल वाले नेटवर्क के अंदर। तो तीन मेजर वाटरवेज है बच्चे जो हमने आइडेंटिफाई किए हुए हैं।
चलिए, और national वाटरवेज और national वाटर फाइव, ठीक है, तो N W four N W five भी है अपना, ठीक। तो तीन मेजर वाटरवेज है जिनसे जल्दी ज्यादातर क्वेश्चन बनते हैं। आप अगर पिछले सालों में देखोगे तो इससे national waterway number one और नंबर टू से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस बने, ठीक है। अब बात करते हैं बच्चे national waterway number four और फाइव की। फोर की अगर हम बात करें बच्चे तो कुछ स्पेसिफिक स्ट्रेचेस हैं गोदावरी और कृष्णा नदी के, ठीक है, अलॉन्ग विद काकीनाडा और पुडुचेरी कैनाल्स। तो ये टोटल कवर करता है आपका वन थाउजेंड सेवेंटी एट किलोमीटर का लेंथ। इसके बाद अगर हम बात करें बच्चे national waterway number five, ठीक है, ये ब्रह्माणी रिवर के और मताई रिवर के कुछ स्पेशल एरियाज में बने हैं। साथ ही साथ जो डेल्टा एरियाज है आपके महानदी और ब्राह्मणी रिवर्स के, और जो ईस्ट कोस्ट कैनाल है बच्चे, ये कवर करता है आपका national waterway number five. Total length की अगर हम बात करेंगे तो that is five eighty eight kilometres, right. फिर इनफैक्ट अगर हम बात करें कि बच्चों बहुत सारे और भी हमारे वाटरवेज हैं जो हमको मिल जाते हैं, जैसे मंडावी नदी पे हो गया, ज्वारी नदी पे हो गया, ठीक है, सुंदरबन एरिया हो गया आपका, बराक एरिया हो गया। साथ ही साथ जो केरला के बैक वाटर्स है जहां पे आपकी हाउस बोट चलती हैं बच्चे, वो भी काफी ज्यादा फेमस है, राइट। एलएपी वगैरह का एरिया अगर कभी आप जाएंगे वहां पे बैक वाटर्स ऑफ केरला बड़े फेमस है, तो वहां पे भी बच्चों इनलैंड नेविगेशन काफी अच्छे तरीके से सक्सेसफुली चलता है। फिर अगर हम बात करते हैं बच्चे मेजर सी पोर्ट्स की, मेजर सी पोर्ट्स में अगर आप देखोगे भारत जो है फॉरेन कंट्रीज के साथ ना बहुत सारा ट्रेड करता है with the help of sea ports. जो बल्क वॉल्यूम ऑफ ट्रेड होता है ना ओवरसीज ट्रेड बच्चे, वो नदी, नदी के थ्रू तो नहीं होता, वो होता है मैक्सिमम आपका बच्चे सी के थ्रू, समुद्र के थ्रू, राइट। फिर अगर हम बात करें कि भारत के अंदर दो मेजर हैं और दो सौ नोटिफाइड नॉन मेजर पोर्ट्स हैं, ठीक है। चलिए कुछ मेजर पोर्ट्स हम लोग यहाँ पे बच्चों, ये वन मार्कर के लिए बड़ा अच्छा सेगमेंट है, ठीक है, वन मार्कर के लिए और आपके साथ साथ मैप वर्क के लिए जो है बच्चों बहुत अच्छा सेगमेंट है यहाँ पे, तो इसको तो अच्छे से ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फिर अगर हम बात करें कांडला पोर्ट कच्छ के अंदर जो है पहला पोर्ट था आफ्टर इंडिपेंडेंस ना, इसको भी हम दीनदयाल पोर्ट के नाम से जानते हैं। It's a nice question, P Y Q है, which was the first port developed after independence. तो आपका आंसर क्या आना चाहिए बच्चे, कांडला पोर्ट, इसको भी हम दीनदयाल पोर्ट के नाम से जानते हैं। मुंबई पोर्ट जो है बच्चे बिगेस्ट पोर्ट है with the well sheltered harbour, इसमें नेचुरल हार्बर प्रेजेंट है, यहाँ पे आराम से शिप्स वगैरह को आप रख सकते हैं, ठीक है, तो that's the biggest port. Marmagao port Goa के अंदर अगर हम बात करें तो बड़ा इंपॉर्टेंट आयरन और एक्सपोर्टिंग पोर्ट है। फिर अगर हम बात करते हैं मैंगलोर पोर्ट की, ये लोकेटेड है आपका कर्नाटका में, तो यहां से ही बच्चे आयरन ओर को एक्सपोर्ट किया जाता है। फिर अगर हम बात करें कोची की, कोची जो है बच्चे भारत का एक्सट्रीम साउथ वेस्टर्न पोर्ट है, ठीक है, जो कि एक लगून के पास बना हुआ है। फिर अगर हम बात करें बच्चे नेक्स्ट पोर्ट्स की तो तूतीकोरिन पोर्ट, तूतीकोरिन आता है आपका मैप के लिए बच्चे ध्यान रखना, this is very important, Tuticorin, ठीक है, ये बना हुआ है आपका एक्सट्रीम साउथ ईस्ट में भारत के। चेन्नई जो है one of the oldest artificial ports है। विशाखापट्टनम डीपेस्ट लैंडलॉक पोर्ट है बच्चे, वन मार्क में क्वेश्चन आता है which is the deepest landlocked port, that is Visakhapatnam, ठीक है। पारादीप पोर्ट बच्चे उड़ीसा में बना हुआ है, यहाँ पे भी आयरन ओर को आपको काफी एक्सपोर्ट किया जाता है, ठीक है। ये आता है बच्चे आपका मैप के लिए, अगेन मैं लिखते जा रहा हूं जो मैप और वन मार्क्स में आता है ना। चलिए कोलकाता जो है बच्चे एक इनलैंड रिवराइन पोर्ट है, यानी नदी के ऊपर बना हुआ एक पोर्ट है जो काफी ज्यादा ट्रेड वॉल्यूम का हैंडल करता है। हल्दिया पोर्ट को डेवलप किया गया था as a subsidiary port, so that जो कोलकाता पोर्ट के ऊपर लोड है बच्चे उसको कहीं ना कहीं काफी ज्यादा कम किया जा सके, right. So these are the major sea ports of the country. तो आपको वन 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 पॉइंट्स में एकदम बच्चे बैक टू बैक यहाँ पे दे दिया है, इसीलिए दिया है ताकि आप आसानी से बहुत कम समय में इसको रिमेंबर कर सकें, ठीक है। और जो मैप के लिए आता है बच्चे मैंने वो भी लिखा है, जो कई बार आपका वन मार्क्स में आता है मैंने वो भी लिखा है। चलिए आगे बात करें यहाँ पे, चलिए let's get started now.
बच्चे एयरवेज की बात करते हैं। एयरवेज देखिए most fastest most comfortable means of transport है, प्रेस्टीजियस मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है, यानी आप फ्लॉन्ट करते हो, रौला मारते हो कई बार इंस्टाग्राम पे टिकट का पोस्ट डाल करके, travelling to this, checked in to this, checked in to airport, checked in to lounge, ठीक है। तो इस तरीके की पोस्ट आप काफी कॉमन देखते हो इंस्टाग्राम के ऊपर, लोग बहुत ज्यादा फ्लेक्स करते हैं, है कि नहीं। तो पॉइंट बहुत सिंपल है बच्चे, कंफर्टेबल मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, तो हालांकि चीप नहीं है, सस्ता नहीं है, महंगा है, प्रेस्टीजियस मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, आपको जल्दी पहुंचा देता है, टाइम काफी कम लेता है। साथ ही साथ अगर बहुत सारे हिली एरियाज है, यानी कुछ ऐसे डिफिकल्ट टेरेन्स है जहां पे ना तो रोडवेज पहुंच सकती है ना तो रेलवेज पहुंच सकती है, वहां पे पहुंचता है आपका एयरवेज, ठीक है। जहां पे पहुंचे ना ही सामान, वहां पहुंचा है आपका विमान। कहने का मतलब बहुत सिंपल है कि खासकर जब रिलीफ फीचर्स की बात अगर हम करें, ठीक है, तो बच्चे खासकर जो आपके माउंटेनियस रीजन्स हैं वहां पे आपका एयर ट्रांसपोर्टेशन काफी ज्यादा हेल्पफुल है, राइट। और वहां पे कंपैरेटिवली इसका फेयर भी सस्ता है क्योंकि वहां पे एज एन इंपॉर्टेंट सर्विस के तरीके आपका एयर ट्रांसपोर्ट वर्क कर रहा है। फिर अगर मैं आपसे यहाँ पे बात करूं बच्चों, एयर ट्रांसपोर्ट को नेशनलाइज किया गया था नाइनटीन फिफ्टी थ्री के अंदर, ठीक है। एयर इंडिया जो है हमारा डोमेस्टिक इंटरनेशनल सर्विसेज दोनों प्रोवाइड करता है, हालांकि डिसेंट्रलाइजेशन इसका ऑलरेडी चल रहा है, बहुत सारा प्राइवेटाइज भी हो चुका है बच्चों। फिर अगर आप देखेंगे कि पवन हंस हेलीकॉप्टर सर्विसेज एक बहुत इंपॉर्टेंट सर्विसेज है यहाँ पे, पवन हंस हेलीकॉप्टर्स लिमिटेड, जो भारत के ओ एन जी सी यानी ऑयल नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन को, जिसके ऑफशोर ऑपरेशन है, मतलब सी के अंदर जो ऑपरेशन है कई बार उनमें काफी हेल्प आउट करता है, राइट, ठीक है। वहां पे पहुंचाने के लिए, चाहे वो लेबर्स हो चाहे वो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको पहुंचाने के लिए बच्चे काफी ज्यादा हेल्पफुल है। साथ ही साथ बच्चे कभी कभी क्या होता है कि मतलब अगर हम बात करें कई बार बाढ़ आ जाती है, बाढ़ के अलावा कुछ लोग फंस जाते हैं, तो वहां पे भी जो आपके हेलीकॉप्टर है बड़े अच्छे मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है उन लोगों को रेस्क्यू करने के लिए, उन लोगों को निकालने के लिए। आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जहाँ पे हमारी इंडियन एयरफोर्स जो है ऐसे लोगों को रेस्क्यू करके लेके आ रही है, राइट। चलिए, तो इस हिसाब से अगर हम बात करें बच्चे तो एयरवेज का अपना एक इंपॉर्टेंस है, हालांकि वो डिफिकल्ट है, मतलब डिफिकल्ट इन the sense कि बच्चे हालांकि काफी महंगा है, लेकिन महंगा होने के बाद भी बच्चे इंपॉर्टेंट है, राइट। फिर हम बात करते हैं बच्चों कम्युनिकेशंस की, ठीक है। देखिए बहुत सिंपल सी बात है, भारत में अगर हम बात करें जो कम्युनिकेशन है बहुत तरीके से, आजकल सोशल मीडिया है, टेलीविजन है, ठीक है, आपके अंकल, पड़ोसी अंकल है, पड़ोस के आंटी है, वो सबसे ज्यादा कम्युनिकेशन करती है, मतलब आपके घर की बात ना मतलब पूरे मोहल्ले को बताएंगी, अपने घर की बात भी पूरे मोहल्ले को बताएंगी। तो भारत में अगर कम्युनिकेशन की बात करें तो that is one medium जिससे आप लोगों के बारे में समझते हो और लोगों के बारे में जानते हो, साथ ही साथ अपनी बातों को, अपने आइडियाज को भी लोगों तक पहुंचाते हो, राइट। इसके मल्टीपल मीडियम्स है, राइट। सो अगर हम बात करें बच्चों, भारतीय का जो पोस्टल नेटवर्क है, India postal network, that is the largest in the world, right, सबसे ज्यादा लार्जेस्ट है बच्चों। साथ ही साथ अगर हम बात करें ये पार्सल्स हैंडल करता है, साथ ही साथ लेटर्स वगैरह हैंडल करता है, लेकिन आजकल लेटर्स कोई नहीं भेजता। देखो आजकल मैक्सिमम ना कोरियर्स आते हैं जिसमें आप मैक्सिमम ऑनलाइन क्या कहते हैं शॉपिंग करते हो, तो वो भी कहीं ना कहीं बच्चे डिलीवर किया जाता है, राइट। या फिर हो सकता है कि आप अपने दूर रहने वाले फ्रेंड्स को कुछ भेज रहे हो तो उसको भी आप इंडियन पोस्टल नेटवर्क के थ्रू भेज सकते हो। तो इसके अलावा अगर हम बात करें फर्स्ट क्लास मेल जो कि काफी इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चे, उनको एयरलिफ्ट किया जाता है स्टेशन के बीच में, चाहे वो लैंड के थ्रू हो या एयर के थ्रू। कई बार आपने देखा होगा रेलवेज के थ्रू भी आपके मेल्स को ट्रांसपोर्ट किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट मेल्स होते हैं तो एयरवेज के थ्रू भी आपके मेल्स को लेकर आया जाता है। फिर सेकंड क्लास मेल्स में जनरली आपके बुक पैकेट्स आ जाते हैं, न्यूज़पेपर्स आ जाते हैं, पीरियोडिकल्स आ जाते हैं, तो इनको जनरली बच्चे लैंड वाटर ट्रांसपोर्ट के थ्रू लेकर के आते हैं। तो इनको कम कैटेगरी, कई बार ऐसा होता है ना प्रायोरिटी में कोई चीज भेजने जाते हो आप, कोरियर वाले भैया के पास जाते हो, बोलते हो भैया अर्जेंट भेजना है, वो आपसे थोड़ा ज्यादा पैसे चार्ज करता है, राइट। फिर लेकिन ये होता है कि कल तक आपको कहीं कोई चीज पहचानी है तो पहुंच जाती है। तो that in that cases या तो उसको भाई कोई फास्ट ट्रेन ट्रांसपोर्ट से लेके जाते हैं या फिर एयर ट्रांसपोर्ट से लेके जाते हैं प्रायोरिटी बेसिस पे। जो नॉन प्रायोरिटी बेसिस होते हैं बच्चे वो आराम से छह सात दिन में आपको डिलीवर होता है आकर के, राइट। तो we have two categories, first class and second class mails, one marks के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर अगर हम बात करें बच्चों, भारत जो है one of the largest telecom network है एशिया के अंदर। अगर एसटीडी फैसिलिटीज की बात करें तो कहीं ना कहीं एसटीडी फैसिलिटीज ने ऑल ओवर इंडिया बच्चे बहुत ही आसानी से आप कह सकते हैं डेवलपमेंट प्रोसेस को इंटीग्रेट किया है, लोगों को कनेक्ट किया है, राइट। इसके अलावा बच्चों बात करें स्पेस टेक्नोलॉजी एक ऐसा फंक्शन है जहां पे हमने काफी ज्यादा ग्रो किया है। आप देखो सैटेलाइट्स की मदद से क्या है कि बड़े आसानी से आप चीजों को ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। कहने का मतलब यह है कि अगर आप सोचो कि पहले सैटेलाइट्स वगैरह में अगर डेवलपमेंट नहीं होते, स्पेस टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट नहीं हुआ होता, तो क्या आप स्मार्टफोन्स यूज कर पा रहे होते? आज शायद नहीं कर पा रहे होते, राइट। आज से बीस साल पहले स्मार्टफोन्स को इमेजिन करना भी पॉसिबल नहीं था। उस टाइम वही चलता था एस टी डी पी सी ओ वाला, तुम खड़े हो दो रुपए लेता था एक मिनट के, उसमें बात करो भाई, बात खत्म हो जाती थी। फिर ग्रेजुअली we सी कि अब चीजें कितनी आसान हो चुकी हैं, कॉल्स करना कितना आसान हो चुका है, right. So that is just because of the development in the communication facilities. फिर अगर हम बात करें मास कॉम की, तो मास कम्युनिकेशन क्या होता है बच्चे, आपके दो चीजें सर्व करता है। पहला तो आपको अवेयरनेस दिलाता है, दूसरी बात आपको एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करता है। अब जैसे यूट्यूब हो गया बच्चे, आप उसको अपने एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए, नॉलेज पर्पस के लिए यूज करते हो। फिर आपके न्यूज़पेपर्स हो गए, आपके मैगजीन्स हो गए, तो इनको आप दोनों पर्पस के लिए यूज करते हो। इससे आपको अवेयरनेस भी मिलती है, आप जानते हो भी हो दीन दुनिया के बारे में। साथ ही साथ अगर हम बात करें बच्चे, आपको एंटरटेनमेंट भी मिलता है, आप अच्छी चीजें भी सीखते हो। तो मास मीडिया का मतलब है जब आप बहुत लार्ज ग्रुप से कम्युनिकेट कर रहे हो at one at a time, that is basically और मास मीडिया। फिर अगर हम बात करें, इसका बड़ा अच्छा एग्जांपल है आपका इंडिया रेडियो चैनल्स का, आकाशवाणी कहते हैं। तो आकाशवाणी बहुत सारे लोकल लैंग्वेजेस में भी बच्चों कई बार प्रोग्राम्स जो है ट्रांसमिट करता है, प्रोग्राम्स को ब्रॉडकास्ट करता है। खासकर गांव वगैरह के इलाकों में आप देखेंगे तो आकाशवाणी के ऊपर, दूरदर्शन के ऊपर बच्चे को स्पेशल प्रोग्राम्स आते हैं जो खासकर हमारे किसानों को, हमारे फार्मर्स के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होते हैं। फिर अगर हम बात करें, जैसे दूरदर्शन की बात कर रहा हूं, तो India publishes a large number of newspapers, मतलब सौ से ज्यादा भाषाओं में बच्चे हम लोग न्यूज़पेपर्स को पब्लिश करते हैं। फिर अगर इंटरनेशनल ट्रेड की बात करें बच्चे, बहुत सिंपल सी बात है, जब किसी और कंट्रीज के साथ आप ट्रेड कर रहे हैं तो that is basically और इंटरनेशनल ट्रेड, ठीक है। दो कंट्रीज के बीच में ट्रेड किया गया किया गया व्यापार कहलाता है आपका इंटरनेशनल ट्रेड, राइट। तो जितनी इंटरनेशनल ट्रेड बढ़िया होगी बच्चे, माना जाता है कि आपकी economy भी काफी ज्यादा ग्रो कर रही है। लेकिन इस economy को ग्रो करने के लिए बैलेंस ऑफ ट्रेड मेंटेन करना काफी जरूरी है, ठीक है। तो इंटरनेशनल ट्रेड के दो कंपोनेंट्स हैं आपका, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट। तो देखिए क्या होता है, जब कभी भी आपका एक्सपोर्ट जो है वो ज्यादा है, इंपोर्ट कम है, तो उसको हम कहते हैं फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। लेकिन अगर आपका इंपोर्ट ज्यादा और एक्सपोर्ट कम है तो उसको हम कहेंगे unfavourable balance of trade, right. ये क्वेश्चन बच्चे आपका दो मार्क्स में आ सकता है, फेवरेबल और अनफेवरेबल बैलेंस, राइट। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, जब आपका एक्सपोर्ट का वैल्यू ज्यादा है, आप एक्सपोर्ट ज्यादा करिए, यानी आप बेच ज्यादा रहे हो, खरीद कम रहे हो, तो आप कह, कह सकते हो कि आपके पास एक फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड है। लेकिन आप खरीद ज्यादा रहे हो और बेच कम रहे हो तो आप कह सकते हो आपका जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो काफी ज्यादा अनफेवरेबल है, क्योंकि अगर खरीदोगे ज्यादा तो आपके ऊपर कर्जे भी ज्यादा होंगे बच्चे, बेचोगे कम तो आपके पास प्रॉफिट्स कम होंगे, that is why it is unfavourable, right. फिर अगर हम बात करें बच्चों, भारत से बहुत सारी चीजें एक्सपोर्ट की जाती हैं, जैसे जेम्स हो गए, ज्वेलरी हो गई, ठीक, केमिकल्स हो गए, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हो गए, तो ये भारत से एक्सपोर्ट किया जाता है। हालांकि भारत से बहुत सारी चीजें इंपोर्ट भी की जाती हैं, जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गए आपके, जो उसके बाद कई सारा ज्वेलरी प्रोडक्ट्स हो गए, कुछ केमिकल्स हो गए, कुछ मेटल्स हो गए, कुछ इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के ऑक्यूपाई बच्चे इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के प्रोडक्ट्स हो गए, फिर आपके कुछ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स भी हो गए बच्चे। मैक्सिमम हम जनरेट करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो हम मंगाते हैं, जो हमारी बाहर की स्पीशीज हैं उनको भी हम लेकर के आते हैं बच्चों कहीं ना कहीं। तो ये सारी चीजें जो अपन बच्चे एक्सपोर्ट या फिर इंपोर्ट करते हैं। फिर अगर हम बात करें बच्चे टूरिज्म, टूरिज्म एक ऐसी इंडस्ट्री जो करीब पंद्रह मिलियन लोगों को जॉब देती है। साथ ही साथ लोग जब इधर से उधर घूमते हैं, लोगों के कल्चर को पता चलता है, तो देश काफी ज्यादा यूनाइट होता है बच्चे। जो लोकल हैंडीक्राफ्ट्स हैं, लोकल प्रोड्यूसर्स हैं, उनको काफी ज्यादा जो है आपकी टूरिज्म इंडस्ट्री हेल्प करती है। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो इंडियन कल्चर है उसके बारे में, जो इंटरनेशनल स्टैंडिंग बनाना है बच्चे, वो काफी ज्यादा हेल्पफुल है। क्यों? जब बाहर का फॉरेन टूरिस्ट आता है, भारत के कल्चर को देखता है बच्चे, काफी अच्छा फील करता है, अपनी कंट्री में जाता है, बताता है यार इंडिया के बारे में, तो एक तरीके से वो भी बहुत पॉजिटिव है टूरिज्म के रिस्पेक्ट में। फॉरेन टूरिस्ट बच्चे भारत के लिए बहुत सारे टूरिज्म पर्पज से आते हैं, cultural tourism, eco tourism, spiritual tourism, ठीक है, मेडिकल टूरिज्म। मेडिकल टूरिज्म मतलब जब किसी पर्टिकुलर दवा, मतलब आप कह सकते हो किसी पर्टिकुलर बीमारी का इलाज करवाने के लिए आ रहे हैं, राइट। तो बच्चे बहुत सारे टूरिज्म होते हैं बच्चे, तो कहीं ना कहीं टूरिज्म इंडस्ट्री एक ग्रोइंग इंडस्ट्री है, एक बूमिंग इंडस्ट्री भारत के अंदर। और आगे चल के आप देखोगे बच्चे की लोग इतना ज्यादा अभी घूमने को लेकर के अवेयर होते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं this industry is growing at a huge pace, right. चलिए तो बच्चे इसके एनसीईआरटी बैक क्वेश्चंस करने इंपॉर्टेंट है। मैप में कौन कौन सी चीजें हैं वो मैंने आपको अभी बताई, यहाँ पे कहां कहां पे थ्री मार्कर्स हैं वो आपको ज्यादा मिलेंगे, ठीक है, थ्री और टू मार्कर्स आपको कंपैरेटिवली ज्यादा मिलने वाले हैं इस टॉपिक से। एंड मैंने आपको पांच नंबर भी बता दिया बच्चे, जो आपका क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स है वो जनरली पांच नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। चलिए इसी के साथ बच्चे विराम लगाते हैं हमारे आज के टॉपिक पे और एंड अप करते हैं। मेरी मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट खतरनाक वाले रैप बैटल यानी नेक्स्ट खतरनाक वाले माइंड मैप सेशन में। तब तक के लिए हंसते रहिए भाई साहब, मुस्कुराते रहिए और याद रखिए कि जीवन में तीन चीजें बहुत जरूरी हैं, चेहरे पे मुस्कान, हौसलों में हौसलों में उड़ान, है ना। कहने का मतलब कि चेहरे पे मुस्कान और आपके हौसलों में उड़ान और आपके अंदर का आत्मसम्मान। तो ये तीन चीजें याद रखना बच्चे लाइफ में बहुत जरूरी है। जब जब याद रखोगे तब तब काम आएंगी, बहुत आगे जाओगे, ठीक है। चलिए, बहुत आगे से मेरा मतलब है अपने बेडरूम से ड्राइंग रूम तक नहीं, ठीक है, यानी कि यहाँ पे सक्सेस की बात की जा रही है, ठीक है बच्चों। चलिए, तो मजाक अपनी साइड, लेकिन फिर भी बच्चों बेस्ट ऑफ लक, बढ़िया से पढ़िए, ताबड़तोड़ पढ़ाई करिए और जुड़े रहिए बच्चे पीडब्ल्यू के साथ। मेरी मुलाकात होगी इन the next lecture, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय बाय बच्चों, स्टे ट्यून्ड विद पीडब्ल्यू।